हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Cavalier Poets के बारे में। Cavalier Poets कौन थे, Cavalier Poets का जो मूवमेंट था उसका englishliterature में क्या रोल था, क्या भूमिका उसने प्ले करी थी। तो आइए हम देखते हैं। Cavalier Poets जो थे सेवनटीन सेंचुरी में, सेवनटीन सेंचुरी को हम ये कह सकते हैं कैरोलिन पीरियड था, और ये कैरोलिन जो पीरियड था वो 1625 से लेकर सोलह सौ उनचास, फोर्टी नाइन, सिक्सटीन फोर्टी नाइन तक चला। ये जो पीरियड था 1625, इस पर इस समय इंग्लैंड का जो राजा था वो चार्ल्स फर्स्ट था। उससे पहले कौन था? 1603 से लेकर 1625 तक, 1603 से लेकर 1625 तक किसका राज था? किंग जेम्स फर्स्ट का, जिसको हम जैकोबियन पीरियड के नाम से englishliterature में जानते हैं। हम बात कर रहे हैं कैरोलिन पीरियड में। इस पीरियड में जो स्कूल ऑफ इंग्लिश पोइट्स थे, मतलब जो ग्रुप था इंग्लिश पोइट्स का, जो सेवनटीन सेंचुरी में कैरोलिन पीरियड के टाइम में, ये जो पोइट्स थे वो चार्ल्स फर्स्ट को सपोर्ट करते थे, दे वर सपोर्टर्स थे चार्ल्स फर्स्ट के। और इवन जब इंग्लिश, अ, इंग्लैंड के अंदर जब सिविल वॉर हुई थी, जो कि 1642 से लेकर 1651 तक चली थी, उस सिविल वॉर में भी जो सपोर्टर्स थे वो सारे सपोर्टर्स, इंग्लिश पोइट जो सपोर्टर्स थे वो सारे के सारे कैविलियर्स थे, कहे जाते थे उनको। और इनको रॉयलिस्ट के नाम से भी जाना जाता था। रॉयलिस्ट मतलब जो राजा को सपोर्ट करते हैं उसको। तो ये कैविलियर जो पोइट्स थे ये राउंड हेड्स के बड़े खिलाफ थे। राउंड हेड्स कौन थे? राउंड हेड्स वो लोग थे जो पार्लियामेंट्री, पार्लिया-, पार्लियामेंट के लोग थे, house of common, house of common के लोग। एक्चुअली ये राउंड हेड्स ये कहते थे कि देखो देश पर राज, जो राजा, जो कंट्री है, वो देश जो है उसको राज करने के लिए एक ग्रुप होना चाहिए जिसमें कॉमन पीपल भी होने चाहिए, ठीक है। मगर कैविलियर्स कहते थे कि भाई राजा ही सर्वोपरि है और राजा जो ये कहता है वही सही है, तो वो राजा के सपोर्टर्स थे। कौन? कैविलियर्स। और राउंड हेड्स के जो पार्लियामेंट के लोग थे उसके वो खिलाफ थे। और ओलिवर क्रॉमवेल जो कि राउंड हेड का सपोर्टर था, ये जो सिविल वॉर जो चली थी वो इन्हीं के बीच में थी। ओलिवर क्रॉमवेल जो पार्लियामेंट के सपोर्ट में था, house of common against Cavalier, against king Charles, king Charles first के बीच में सिविल वॉर हुई थी। इसी सिविल वॉर के अंदर 1649 में, 1651 में जब इसका एंड हुआ था तो किंग चार्ल्स फर्स्ट को ओलिवर क्रॉमवेल के द्वारा एग्जीक्यूट कर दिया गया, मार दिया गया और ये सिविल वॉर ख़त्म हो जाती है। क्योंकि चार्ल्स जो था बहुत ज़्यादा कला का प्रेमी था और ये जो Cavalier Poets थे वो हमेशा इस तरह की वर्क को लिखते थे जो कि चार्ल्स फर्स्ट को पसंद आता था।
कैविलियर जो टर्म है, ये कैविलियर टर्म्स उसको कहा जाता, कहा जाता था जो किंग चार्ल्स फर्स्ट को सपोर्ट करते थे। और हमने देखा कि किंग चार्ल्स को फर्स्ट को सपोर्ट करने वाले जो इंग्लिश पोइट थे वो कैविलियर्स कहे जाते थे। एक्चुअली कैविलियर का जो एटीट्यूड था उस समय में, इन, इन इस, ये जो पोइट्स थे उनका एटीट्यूड कैसा था? बिल्कुल डिसमिसिव एटीट्यूड। और ये हमेशा दूसरों को इन्फीरियर समझते थे क्योंकि वो अपने आप में रॉयलिस्ट थे, उनको राजा का सपोर्ट था। तो हाउस ऑफ कॉमन के लोगों को या कॉमन पीपल को ये हमेशा डिसमिसिव एटीट्यूड से देखते थे और उन्हें हमेशा इन्फीरियर समझते थे। इसीलिए जो कॉमन पीपल थे जब कभी भी Cavalier Poets को देखते थे, जब इस ग्रुप को देखते थे, उनको कैविलियर कैविलियर कहकर पुकारते थे। और कैविलियर कॉमन पीपल की नज़रों में एक इंसल्ट वाला वर्ड था, एक, एक ऐसा शब्द था जो कि सामने वाले की बेइज्जती। एक्चुअली मैं अगर किसी को बोलूँ आप कैविलियर हो तो मैं एक्चुअली आपकी बेइज्जती कर रहा हूँ उस ज़माने में, क्योंकि मुझे पता है कि ये आदमी किस तरह के लोग हैं। Cavalier Poets का जो ग्रुप था उसमें कौन-कौन से जो प्रोमिनेंट फिगर थे, एक Robert Herrick, Richard Lovelace, Thomas Carew and Sir John Suckling. Cavalier poetry की खासियत क्या थी कि कैविलियर्स पोइट जब भी पोइट्री लिखते थे वो हमेशा रिलीजन, फिलॉसफी और आर्ट्स को अवॉइड करते थे। वो कभी भी इन टॉपिक्स पे लिखते नहीं थे। उनका जो मेन एरिया ऑफ इंटरेस्ट था क्या था? ब्यूटी के ऊपर लिखना, love, nature, sensuality, drinking, honour and social. और ये सारे के सारे टॉपिक्स जो थे राजा को बड़े पसंद आते थे, किंग चार्ल्स फर्स्ट को। और ये जो Cavalier Poets थे वो हमेशा जो भी जो भी कुछ जो भी वर्क लिखते थे उनका पूरा फोकस किस बात पर होता था कि राजा की उसमें ग्लोरी हो। दूसरा, ये पूरा ग्रुप जो था सन्स ऑफ बेन भी कहलाता था। सन्स ऑफ बेन का मतलब है बेन जॉनसन के सपोर्टर, बेन जॉनसन के वर्क को ये इमिटेट किया करते थे। तो ये जो Cavalier Poets थे ये सन्स ऑफ बेन भी कहे जाते थे या ट्राइब्स ऑफ बेन। और सबसे इंपॉर्टेंट इनके वर्क में, इनकी पोइट्री जो भी लिखते थे उसमें सबसे खासियत चीज़ थी कार्पेडियम कॉन्सेप्ट। कार्पेडियम कॉन्सेप्ट का मतलब है सीज the day. ये बिलीव करते थे कि लाइफ आज है और आज आप जो कुछ भी इंजॉय कर सकते हैं, लाइफ को पूरी तरीके से जिया जाए, इस दिन को पूरी तरीके से सेलिब्रेट करो, जो भी आप अपना बेस्ट कर सकते हो जिस भी चीज़ में उसे आप करो। तो they use to believe in this. This is the main concept of Cavalier Poets. Thomas Carew का सबसे इंपॉर्टेंट वर्क था an elegy upon the death of the dean of Saint Paul's John Donne. John Donne जो थे मेटाफिजिकल पोइट थे और थॉमस कैरू ने सबसे इंपॉर्टेंट वर्क जॉन डन के ऊपर ही लिखा था ये।
एक एलिजी थी आपकी। रिचर्ड लवलेस ने जो उनका इंपॉर्टेंट वर्क है टू एल्थी फ्रॉम प्रिजन, इसमें इसकी इस वर्क की सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है इसके अंदर, stone walls do not a prison make nor iron bars a cage. Actually जब रिचर्ड लवलेस ने ये वर्क लिखा था उस समय ये प्रिजन में थे और उन्होंने इस, इसकी जो इंपॉर्टेंट लाइन मैंने जिसमें दी है उस ये उसकी पहली लाइन थी, stone walls do not a prison make nor iron bars a cage. मतलब जो, जो प्रिजन की जो दीवारें हैं और जो आयरन बार जो लोहे की जो दरवाजे हैं ये उसको कैद नहीं कर सकते। और सेकंड वर्क इनका इंपॉर्टेंट था to Lucasta on going to the wars. ऐसे ही रॉबर्ट हेरिक का इंपॉर्टेंट वर्क्स हैं हेस्पेरिडीज। हेस्पेरिडीज क्या है, एक कलेक्शन है 2500 पोएम्स का। ये एक तरह का मैग्नम ओपस है, मतलब बहुत ही इंपॉर्टेंट मास्टरपीस वर्क है रॉबर्ट हेरिक का। इन्होंने और वर्क्स भी लिखे, to the virgins, to make much of time, Corinna's going, going a Maying, to daffodils. ये रॉबर्ट हेरिक के इंपॉर्टेंट वर्क थे। जॉन सकलिंग ने, इन्होंने एक गेम इन्वेंट किया था, कार्ड गेम। इस कार्ड गेम में, इस कार्ड गेम को बुलाया जाता था क्रिबेज। ये कार्ड गेम जो था क्रिबेज था। ये आप नेट पर अगर आप क्रिबेज डालेंगे तो आपको इसको दिखाई दे जाएगा ये क्रिबेज, क्रिबेज जो गेम है किस तरह का है। एक वक्त था बैलेड अपॉन अ वेडिंग, ये भी एक मास्टरपीस था इनका। और एग्लोरा एक ट्रेजेडी थी जो पब्लिश हुई थी 1638 में। एंड गॉबलिन्स कॉमेडी था, ये पब्लिश हुआ था आपका 1646 में। तो ये था आपका Cavalier Poets के Cavalier Movement, जो आई होप कि ये आपको समझने में मदद करे। Thank you.